26 सितंबर से शिरू हो रहे मात दुर्गा के शारदी नवरात्री उचसफ के लिए मातरानी के भक्त तैयारियों में चुट गए हैं मंदिरों की रंगरोगन और अग्यावत विध्यूत सजावच कर मातरानी के आगमने तुललाईत भक्तों के मन को 21 काफी वर्षों से कुरेद रही है वह है जै मात दी दुर्गा मंदे परेशा में रोज़ाना सजने वाले चिकन और मचली बाजार जै मात दी दुर्गा मंदे परेशा में खुले में सजने वाले इस मचली वच्चिकन मार्केट को अटाने की मांग शेत्र में रह रहे नागरिक और भक्तिकन पिछले करीब दो दश्चकों से करते आ रहे हैं नगर पाली का तैसील और विभागी कार्याले जिला कार्याले नगर अध्यक्ष नगर सेवक राजनीता विधायक सांसद नगर रचनाकार राजसरकार उपायुक्त कार्याले ऐसा कोई दर नहीं चूटा जहां माता के भक्तों ने गुहान ना लगाई हो लेकिन नतीजा के तीन पाथ ही नजर आता है कुछ पहल नगर प्रशासन द्वारा जरूर हुई पर उसे वे सकती से लागू कराने में नाकाम हुए बता दे कि नगर प्रशासन द्वारा इस मचली और चिकन बाजार को अन्यंत्र हटाने हितु कलमेश्व काचोल रोड पर बड़ी पुलिय के करीब इन वेफसाईयों के लिए पक्के कमरे बनाकर उनसे इन्हें स्थानांत्रत करने की सारी प्रक्रियां पून कर ली गई लेकिन एन वक्त पर बिल्ली रास्ता काट गई और करीब 20 लाक उर्पे की लागत से बनाई है मार्केट अवेद वेफसाई अनातिक कारे और आ की आस्ता के साथी खिलवार नहीं कर रहा अपीतु इस परिसा में रहे रहे नाकरिकों के लिए भी जानलेवा साबित हो रहा है चिकन मचली के मासों के लोथड़े मरी हुई मुर्गियां और मचलियों की सडान इस शेत्र के वातवरन को दूशित करने में कोई कसर नहीं छो पिछले करी 25 वर्षों से चली आरे इस मांग की और नगर प्रशासन कब अपना कड़ा रुक अपना कर खुले में बेखौफ जारी इस मास से विक्रे के वेफसाय को अपनी 20 लाक रुपे की लागत से बनाए सफेध हाती पर या अनिंत्र हला कर मातरानी के भक्तों की आस्ता और नागरिकों की मांग का समाधन करती है इस और नागरिकों की नजरे लगी हुई है इन बीसीय न्यूस के लिए सावनेर से समवाधाता किशो धुंडेले की रिपोर्ट